दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने देखा फर्स्ट वीडियो में आप लोगों का डॉर का फ्रेम रेड़ी था यह देखिए 35 दो का फ्रेम रेड़ी है इसके अंदर टेतिस इंज का दिख रहा है टेतिस में दो कम लेना है और इसके साथी असी में इसमें टीन पांस उतकम लेना है अब इस प्रकार इसे पूरा कट कर देना है इसके नजमेंट कर देना है इसके पूरा कट कर देना हूँ कर दो कम लेना है विड़त वाला इस चौडाई में हमारे साथ हो नहीं कर देना है अब दो कम लेना है अब इसके कट हो रहा है कि इसके कटिंग हो गया चौडाई वाला है अब लंबाई में लगाटने के लिए फिर इसे फोटिफार उड़की सेफ में लाएंगे कि इसे लंबाई में कट करेंगा है कि इसे 59 इंच काटना है कि इस प्रकार से इसे फोटिफाइब इंगल में काट लेना है कि इस तो यह एंगल है कि इसे फाइबर का एंगल इसे एंगल को आपको टाइट कर लेना है कि इस प्रकार से यह वीड्स जो चुड़ाई यह 32 यह वाले में चारो तरफ चारो कुनों में से इस प्रकार से टाइट कर देना है उसके बाद चारो कुनों में टाइट करने के बाद इसका अंदर का मेजमेंट गालेंगा अंदर इसका फ्रेम लगेगा यह टाइट हो गया है इसमें तेर अच्छो का पान है टास्टिव लगता है कि अ कि थोड़ा एक शुट अंदर करते बाद करना दोता है देखे एक शुट अंदर किया हुआ है कि इस प्रकार से चारो कुनों में टाइट कर लेंगा इसके बाद अब अब मैं इसके मैंस्मेंट निकालोंगा फ्रेम का फ्रेम का मैंस्मेंट लगभग पच्छ दो लग रहा है अब पाचिन से दो सुट है और इसकी इस तरह से अच्छी तो हुए है इसकी लंबाई एक अतर इंच चार सुट लग रहे है इस थोड़ा गेट जो है वो टेपर है एक मुह के लंबाई 35 दो हर एक मुह के लंबाई कि अधिश साथ इसलिए से थोड़ा टेपर काटना होगा यह 25 दो एक साइट लगेगा लेहें यह कि ना से इंच कि स्वारी इक एत्तर इंच दो सुट लग रहा था चार सुट में दो सुट इसे माइनस करना पड़ता है इस प्रकाट से दाग मारने के बाद यह 25 दो एक साइट लग रहा है एक साइट चोविस चार लग रहा है कि यह थोड़ा दरवाजा का 45 डिग्री में नहीं है चारो कुन इसका समान नहीं है कि इसलिए से नीचे कमो कम उपर कमो ज्यादा है इसे प्रकाट से बनाया रहा है देखिए इधर ज्यादा है और उस सिर्हाने में कम होगा है कि इसे कटिंग करना है सब ग्राइंडर मर्शन से भी काट सकते हैं कि देखिए वह चोर आपको दीख रहा है उसका कम है लगबग ना के बरावर है पचीस दो लग रहा था और यह 24 लग रहा है इस प्रकार टेपर ही काटना पड़ेंगा इस प्रकार गेरेंडर से आप मेसे खाट सकते हैं कि अवि कुछ नेक्टिंग हो रहा है रहा है इस बत्तार दो कटिंग हो गया इस प्रकार वहां से थोड़ा शाडस कर गे लाना कुटिंग करते हो गया है अब से पैनल को साइड वार करने डाले ना कि इस परकार से साइड वार के अंदर डालने के बाद यह रड़ी हो गया है डाल कर अब इसे दोनों जो मैंने जिस चारों जिस चारों में एंगल लगाया थे इस परकार डाल देना कि अधर भी डाला गया है दोस्तों यह 45 डिग्री में नहीं होने के करण चारों कोना देखी यह थोड़ा दिश्टब कर रहा है इसका 45 डिग्री पर नहीं काटने करने बाद भी यह मैच नहीं कर रहा है क्योंकि थोड़ा ऊपर का कम और नीचे का ज्यादा इसलिए देखें यह कोना मिल रहा है यह कोना नहीं मिल रहा है अब इसे फिर से आमें खोल कर सही करना होगा इसे फिर से कट करना होगा तो फिर यह शिट बनी आवा फिडिंग और फिनिसिंग दोनों ही इसमें आपको सहीतरीक से मिलेगा अब इसे अंदाज करके आपको मेशिन के अंदर बैठा कर कि उतना ही कट हो हमारा ज्यादा ना हो इस प्रकार से बैलेंस करके कटना होगा इसका दोनों छोर कटना है इस प्रकार से दोनों छोर को 45 टीगरी के जगा कुछ ज्यादा ही कट होगा दोस्तों जब बातरूम का दरवाजा बनाते तो कभी कभी क्या हर मुसिबत में यह परसानिया को आ सकती है कि उपर कुछ ज्यादा होगा नीचे कम होगा किसी में जाद नीचे कम और उपर ज्यादा हो सकता है इस लिए इस प्रकार से आपको 45 टीगरी कटने के बाद फिर से देग बार मिलाना पड़ेगा तो आपका चारों कोना जो है 45 टीगरी रुपे आराम से मिलेगा कि देखिए यह सेट किया होगा हम देखिए जो कट होने कारण इसकी हाइट थोड़ी बढ़ गई पैनल की पैनल देखिए मैच नहीं कर रहे है कि यह पैनल है थोड़ा निकला दावा दिख रहा है अब इससे थोड़ा टेपर काटना होगा है इस परकार से हमका टेपर काटना होगा तो फिर आपको से मैच करेगा इसे एक एमो जीरो लेकर वोमो को दोसुद तो कटना होगा तब यह से फिटिंग आए अब देखिए इस परकार दोसुद चाल देना होगा अब देखिए अंदर के और चला गया है अब यह अंदर के और चला गया है अब दोस्तों इमेज नहीं होगा है से और एक बार कट करना होगा तुप जाके मैच होगा अब यह कौन दो कौन तो आप हमारा रेडी होगा लेकिन और दो करना हमें रेडी करना है कि यह वाला लगवक मिल चुगा है अब यह टेपर कट गया है इसका अन्स अभी कोना डिस्टप करने लगा देखिए कि यह भी बोल रहा हमें भी थोड़ा कट करना है तो मैं यह आपस में सड़ जाओंगा यह से थोड़ा कट करना होगा साड़ वाले को तो यह पुरा मिल जाएगा कि यह से भी उसी प्रकार काटना होगा जिस प्रकार पहले वाले को मैंने काटा है कि यह से फीट से उसी तरह कट करना है कि यह से नहmbita करता है करता है किंदो कि इश्यार छबले उसमाना है कि यह से थे ढ़ी से अगया यह रेड़ी हो गया है इसे चारो कोनों को टाइट करना है कि देखे अपस में मिल गया है इसमें कोई दिख्कत नहीं आ रही है इसे साइट करना हुआ इस एंगल में दौनों साइट कर देना हुआ कि इस परकार से चारो कोना को हमें टाइप कर लेना है कि देखे रेडी हो गया है इसको दो दो स्कुर्प लागा कर तेरा चोपान एट का चारो कोना को करोता है कि अधिन करने का बार कि देखे लिए प्ट वालाख करने राट हुआ न हो राइट वालाख वन्याक बांटाइड करने इसको अधिक करने जर्चारो को में बाहा हो ख़ाने आपकर दो कमें ऐसे कमे में एप्र दौना बाड़ी तैसर ना उतरा प्रेज्ञा को करें सेर करें ताकि यह मारा लक्ष है कि सारे देश की युवाफ वर्क सीखे और अपनी दोजी रोटी का कमा है इसलिए मैं यह से वीडियो आप लोग के साथ बनाकर सेर करता हूं कर देखिए इस परकार टाइट कर लें का विए दोर रेडि हो जाएगा इस देखिए दोर हमारा रेडि हो गया है यह सब सिखार को थोड़ा ख्राइल करना है ता कि फीनिस्जी अच्छी यह है हमारी चाहर बbor खोना को थोड़ा ख्राइल करें है तो हमारा सब्धार से इसे के साथ त्यार है अ है आदर काई दन् يबाद दोस्तों देवने के लिए और हमारे सस्ट लाश्ट ने रहने के लिए हैं ऑल è the तो कट आकर डोक दोस्तों हमारे वीडेयो डिये अच्छी लगे तो इसे लिए ओ害 करदें और टेम मारे चनल को सब्राइivel कर लें वीडियो देखने के झाले धन्यवाद।